नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपनी चैनल स्टॉक नीज़ बायर भी में तो बहुत दो बड़ी खबरें एक्चली में देखे चौइना ने वर्निंग तो दी है बांगलादेश को भी बट इसके साथ जा जो खबरें वो क्या है नेटो ट्रेनिंग कर रहा है बेल्ट हो रहा है और जो कंट्री कभी साथ नहीं जाती थी फिल नेट जैसी कंट्री वो भी नेटो की एक्सरसाइज में साथ दे रही है तो बहुत बड़ी प्रोब्लम है साथ में जो तेल का खेल है वो नहीं रुक रहा अभी भी 120 डोलर से उपर फिर पहुंच गया है ब्रेंट की कोशिश कर रहे है तो इंडियन मार्केट में रिटेल जो इन्वेस्टर हैं वो भी बहुत सपोर्ट कर रहे हैं आप जैसे जितने भी हैं देखे नेस्टेक गिर रहा है नेस्टेक धाई परसेंट गिरा है कल के दिन में मतलब कल का फ्राइडे के दिन में अगर मैं कहूं तो US मार्केट में और साथ ही साथ दो जोन्स भी गिरा है साथे 3400 पाइट तो ये क्या संकेत करता है ये हफता थोड़ा सा टाफ होने वाला मार्केट के लिए बठाँ ये ध्यान रखे कि 15,000 के लेवल सब तक ब्रीच नहीं करता है बठाँ ये confidence रखना पड़ेगा रिटेल इंवेस्टर्स को क्योंकि सब dependency अब रिटेल इंवेस्टर्स और इंडियन दिया है इस पर FIS तो वैसे भी घवड़े से साबित हो रहे हैं भगड़े ही थे और वो पैसा कमाने आये थे और वो भाग चुके है अब इंडियन मार्केट इंडियन लोगों के हाथ में है कितना गेरेंगे ये देखना है बट मार्केट में थोड़ा सा strength आनी मुश्किल है थोड़ी volatility होगी मार्केट pressure में होगा तो थोड़ा सोच समझ के invest करने वाला दिन होगे आने वाले कुछ दुन थोड़े tough हो सकते हैं बट इंडियन मार्केट हमेशा कितरे strong खड़ा रहेगा